हैं वो सामने आ गए हैं और कहा जाए कि सबसे ज्यादा MuzaffarNagar में वोटिंग देखने को मिल रही है। लियाकत पुंडीर हमारे सहयोगी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, स्वाति भी हमारे साथ लगातार बनी हुई है। लियाकत, क्या तस्वीरें, क्या जानकारी इस वक्त और क्या अपडेट सामने आ रही है?
देखिए शांतनु, आपको मैं बता दूं, सहारनपुर में शांतिपूर्ण तरीके से जो मतदान है लगातार चल रहा है।
हम्म
हालांकि नकुड़ क्षेत्र का एक सरूरपुर गांव है, वहां पे ई वी एम खराब होने की खबर मिली थी, उसको बदलवाने की बात प्रशासन कर रहा है।
हम्म
आपको मैं तस्वीरें दिखाऊं, किसी भी पोलिंग बूथ पर यहां जाएंगे तो लगातार जो मतदाता है वो लाइनों में लगे हुए दिखाई दे रहे हैं। या शहरी क्षेत्र हो या ग्रामीण क्षेत्र हो, लगातार जो मतदाता है वो सुबह सुबह अपने मत का प्रयोग करने के लिए लाइनों में लगे हुए हैं।
हम्म
कह सकते हैं कि जो मतदाता हैं वो पूरे तरीके से इस बार जागरूक दिखाई दे रहे हैं कि किसी भी तरीके से वोट करने में लापरवाही ना हो, जो यहाँ का वोट प्रतिशत है उसको अच्छे तरीके से बढ़ाकर किया जाए।
हम्म
मेरे साथ यहाँ कुछ लोग हैं, उनसे बात करने की कोशिश करेंगे। क्या नाम है आपका?
अब्दुल जब्बार।
एक बार ये बताइए, वोट किन मुद्दों को लेकर कर रहे हैं
अरे प्रधानमंत्री बना जैसे मुद्दे को लेकर रहे
और क्या क्या मुद्दे हैं? विकास के हैं, महंगाई है, क्या?
तो सारे सस्ता हो जाएगा काम जहाँ प्रधानमंत्री बना।
आपका क्या नाम है?
बता दी।
अली, ये बताइए क्या मुद्दे हैं वोट
तो प्रधानमंत्री बनाने का ही बस।
किसको बना रहे हैं प्रधान?
जो भी मौके हो जाएगा, जिसकी भी किस्मत में लिखा हुआ वही हो जाएगा।
देखिए ये वो लोग हैं शांतनु जो कह रहे हैं कि जो विकास के मुद्दे हैं या जो भी प्रधानमंत्री बनेगा वो वक्त बताएगा, लेकिन ये सब लोग विकास के मुद्दों को लेकर वोट कर रहे हैं और लोगों में इस बार जागरूकता दिखाई दे रही है कि किसी भी तरीके से जो वोट है उसका प्रतिशत बढ़ाया जाए और अपने वोट को जाया ना करें। पूरे तरीके से कहीं किसी भी क्षेत्र में चले जाएं, जो लोग हैं वो वोटर मतदाता हैं वो लाइनों में लगे लगातार दिखाई दे रहे हैं। लेकिन सहारनपुर की मैं बात करूं, सहारनपुर जिला प्रशासन द्वारा भी सुरक्षा के पुख्ता इंतजामात किए गए हैं। चप्पे चप्पे पर फोर्स है, किसी भी तरीके से अभी तक कोई लापरवाही या इस तरह की फर्जी मतदान कहीं हुआ, इस तरह की कोई खबर नहीं मिल रही। जी।
बिल्कुल, देखिए नगीना सीट पर किस तरह की अपडेट है, स्वाति हमारे साथ बनी हुई है। स्वाति, आपने दिखाया, देखिए पूरी तरह से इंतजाम तो किए गए हैं, तमाम जो मतदाता है वहां पर पहुंचे और किसी तरह की वहां पर दिक्कत ना हो, लेकिन ये जो आरोप प्रत्यारोप का दौर है इसको लेकर क्या जानकारी, क्या अपडेट इस वक्त मिल पा रही है स्वाति?
देखिए, सुबह से ही शांतनु जो प्रत्याशी हैं तमाम पार्टियों के, चाहे हम भारतीय जनता पार्टी की बात करें या हम आजाद समाज पार्टी की बात करते हैं, बसपा की बात करते हैं, भारतीय जनता पार्टी की बात करते हैं, तो चारों प्रत्याशी हर एक बूथ पर पहुंचकर निरीक्षण कर रहे हैं कि कहीं कोई खराबी तो नहीं है, कहीं कोई दिक्कत तो नहीं है, कहीं कोई वोटरों को परेशानी तो नहीं है।
हम्म
इसी वजह से सुबह से ही जो तमाम प्रत्याशी है वो निकलकर जो बूथ बूथ है, अलग अलग बूथ, वहां पर पहुंचकर मौजूदा स्थिति को देख रहे हैं। और आरोप जो है वो चंद्रशेखर आजाद की तरफ से लगाया गया कि उन्हें चूंकि वोट मिल रहा है, वो चुनाव जीत रहे हैं, इसी वजह से जो मशीन है, ई वी एम मशीन, वो खराब हो जा रहे हैं, जगह जगह पर लोग वोट नहीं डाल पा रहे। ये भी गंभीर आरोप उन्होंने लगाया। और इसके साथ ही भारतीय जनता पार्टी के नेताओं पर उन्होंने आरोप लगाया कि चूंकि BJP और आजाद समाज पार्टी में सीधे तौर पर टक्कर है, ये चंद्रशेखर आजाद कह रहे हैं कि और कोई पार्टी यहां पर नहीं है, लेकिन ये भी उनको संदेह है कहीं ना कहीं कि कहीं वोट बट ना जाए, क्योंकि अगर हम नगीना सीट की बात करते हैं तो यहाँ पर अल्पसंख्यक वोट, इसके साथ ही एस सी वोट जो है वो मायने रखता है कि वो किसके तरफ है, वो जिनके तरफ रहेगा वही यहाँ से सांसद चुन कर आएगा। और यही वजह है कि प्रत्याशियों के मन में कहीं ना कहीं डर है, जिसकी वजह से वो सुबह से ही जो है वो बूथों पर पहुंच रहे। लेकिन ये साफ है, जिस तरह से देश भर में पहले चरण में वोटिंग हो रही है, ये बताता है कि लोगों में उत्साह है और लोग गर्मी के बावजूद भी जो है वो सुबह से ही घरों से निकले हुए हैं वोट डालने के लिए।
हम्म वही स्वाति, देखिए नौ बजे तक का जो आंकड़ा है वो सामने आ गया है। अगर एवरेज वोटिंग की बात की जाए स्वाति, तो लगभग दस फीसदी, नौ से दस फीसदी जो वोटिंग है वो आ, देखी जा रही है। हालांकि कुछ जगहों पर ग्यारह फीसदी या बारह फीसदी वोटिंग भी देखी जा रही है। लेकिन ये जो आंकड़ा है इसको लेकर क्या कहा जा सकता है कि ये जो आंकड़ा है धीरे धीरे बढ़ने वाला है, क्योंकि मतदाता आ, जो है वो क्या बूथ पर अब बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि नौ बजे तक का जो आंकड़ा है वो कह रहा है कि लगभग एवरेज अगर देखा जाए तो दस फीसदी की जो वोटिंग है वो हो चुकी है। स्वाति।
जी बिल्कुल, अगर हम नगीना की बात करते हैं तो तेरह प्रतिशत से ज्यादा वोट जो है वो नौ बजे तक अब तक जो है वो पूरे हो चुके हैं। लेकिन ये कहा जा सकता है कि अभी जो है वक्त चुकी है, शाम तक वोट डाले जाएंगे, तो ऐसे में ये जो परसेंटेज है ये और इसमें बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है।
हम्म
चूंकि शांतनु, ये भी समझना होगा कि आज जहां जहां वोट डाले जा रहे हैं वहां भीषण गर्मी है और यही वजह है कि सुबह के वक्त जो है वो बूथों पर लंबी कतार देखने को मिल रही है। लोग सोचते हैं कि सुबह ही वोट डालकर निकल आए, लेकिन ये कहा जा सकता है जिन बूथों पर ज्यादा वोट डाले जा रहे हैं या फिर जिन लोकसभा सीटों पर ज्यादा वोट डाले जा रहे हैं वहां दो ही चीज निकलकर सामने आती है, या तो मौजूदा जो सांसद होते हैं उनको बड़ी संख्या में जिताने के लिए लोग पहुंचते हैं, या फिर जो मौजूदा सांसद के लिए संकट जो है वो चुनाव नतीजों में पैदा हो सकता है, ये भी देखने को मिल सकता है। तो दो ही तस्वीर होती है जब ज्यादा वोट परसेंटेज बढ़ता है। लेकिन इस वक्त आपको एक बार तस्वीर और दिखा देते हैं। यहाँ पर देखिए आप कि महिलाओं की बात करें हम तो महिलाएं भी जो है वो सुबह से ही घरों
चलिए वापस आएंगे आपके पास एक बार फिर से। देखिए आंकड़ा बताते हैं आपको, नौ बजे तक ग्यारह फीसदी सहारनपुर में मतदान हुआ है, बारह फीसदी मुजफ्फरनगर में। मुरादाबाद की बात की जाए तो देखिए लगभग पौने बारह फीसदी मतदान। कैराना में नौ बजे तक नौ दशमलव दो फीसदी मतदान, नगीना में तेरह दशमलव नौ फीसदी मतदान। नगीना में सबसे ज्यादा वोटिंग, पीलीभीत में सुबह नौ बजे तक तेरह दशमलव तीन छह फीसदी, बिजनौर में नौ बजे तक नौ दशमलव तीन फीसदी मतदान, पिथौरागढ़ में सुबह नौ बजे तक दस फीसदी मतदान, अल्मोड़ा में देखिए सुबह नौ बजे तक ग्यारह फीसदी मतदान और इसके साथ साथ मुजफ्फरनगर में नौ बजे तक बारह फीसदी मतदान। तो ये पहला आंकड़ा, पहला रुझान देखिए सामने आया है, जहां पर नौ बजे तक कितने फीसदी मतदान हुआ है ये आप अंदाजा आंकड़ा लगा सकते हैं। तो ये नौ बजे तक के जो आंकड़े हैं वो सामने आ रहे हैं। और देखिए नगीना में सबसे ज्यादा मतदान हो रहा है, तेरह दशमलव नौ फीसदी, ऑलमोस्ट चौदह फीसदी मतदान। पीलीभीत में भी देखिए आप साढ़े तेरह फीसदी से ज्यादा मतदान वहां पर हो चुका है और मुजफ्फरनगर में भी इसी तरह का कुछ आंकड़ा दिखाई दे रहा है। तो यहां पर लोगों में जोश, लोगों में उत्साह थोड़ा ज्यादा दिखाई दे रहा है और ज्यादा जो मतदान है वो यहां पर आंकड़े नजर आ रहे हैं। तो देखिए सबसे ज्यादा वोटिंग जो है वो कहीं ना कहीं नगीना में होती हुई नजर आ रही है। स्वाति, हमने कुल जो तेरह UTTAR PRADESH और उत्तराखंड की जो लोकसभा सीटें हैं उनकी अगर बात की जाए तो सबसे ज्यादा नगीना में वोटिंग प्रतिशत हमें दिखाई दे रहा है। इसके इसके पीछे की क्या वजह नजर आ रही है कि लोग जो है वो बढ़ चढ़कर मतदान करते हुए नजर आ रहे हैं, क्या फैक्टर जमीन पर नजर आते हैं?
शांतनु, आपने देखा था कि जिस तरह से प्रचार अभियान किया गया था, चाहे भारतीय जनता पार्टी हो या Samajwadi Party की बात करें, जमकर जो दिग्गज नेता है, BJP की बात करते हैं, खुद मुख्यमंत्री यहां पर पहुंचे हुए थे, राष्ट्रीय अध्यक्ष यहां पर पहुंचे हुए थे, प्रचार किया गया था नगीना सीट पर। दूसरी तरफ अगर हम बात करें आजाद समाज पार्टी की, तो वहां यहाँ पर चंद्रशेखर आजाद आपने देखा कि लगातार लोगों के बीच में पहुंचे और विभिन्न जो अलग अलग मुद्दे हैं इसको चंद्रशेखर आजाद ने उठाया। दूसरी तरफ अगर हम यहाँ की अभी की स्थिति की बात करें तो यहाँ दो हज़ार उन्नीस में बसपा पार्टी चुनाव जीती थी। ऐसे में बसपा का क्या तस्वीर रहेगा ये भी देखने वाली बात होगी। Samajwadi Party की बात करें हम यहाँ पर, तो यहाँ पर Samajwadi Party की तरफ से भी खूब प्रचार अभियान किया गया, लेकिन पार्टी की तरफ से कहा जा रहा है कि यहाँ पर जो है कड़ी टक्कर भारतीय जनता पार्टी और आजाद समाज पार्टी के बीच में है। लेकिन ये भी आरोप है कि आजाद समाज पार्टी चंद्रशेखर आजाद इसलिए नगीना सीट को उन्होंने चुना जिससे वोट जो है वो सपा और बसपा का कट जाए। और ये भी समझना होगा कि जब ज्यादा वोट डलते हैं, परसेंटेज ज्यादा होता है, तो इसके सिर्फ दो मायने ही होते हैं, या तो यहाँ से जो मौजूदा सांसद हैं, जो पार्टी जीत कर आई, उन्हें बड़ी संख्या में फिर से जिताने की, या फिर जो मौजूदा पार्टी यहाँ चुनाव जीती है दो हज़ार उन्नीस में, उनको हटाने की। दो ही वजह होती है जब ज्यादा परसेंटेज होता है, नया चेहरे को यहाँ के लोग खोज रहे हैं। और कई मुद्दे हैं, बेरोजगारी की बात करें हम, महंगाई की बात करें हम, जब यहाँ पर लोगों से बातचीत की, हमने किया, हमारी टीम ने किया, तो लगातार ये कहा गया कि यहाँ पर महंगाई का मुद्दा है, इसके साथ ही बेरोजगारी का मुद्दा है। और आपने देखा कि चंद्रशेखर आजाद ने खुद बेरोजगारी का मुद्दा उठाया और ये भी आरोप लगाया कि जो यहाँ से सांसद है वो कभी जनता के बीच में नहीं पहुंचे, और यही वजह है कि यहाँ पर बड़ी संख्या में लोग निकल कर आ रहे, वोट डाल रहे। अब देखना होगा कि चार जून को तस्वीर क्या होती है नगीना सीट से, कौन जीत कर चुनाव आता है। लेकिन जब बातचीत यहाँ पर वोटरों से हमने किया तो कहना है साफ तौर पर कि कई ऐसे मुद्दे हैं जिसको लेकर हम वोट डालने यहाँ पर पहुंच रहे हैं।
हम्म
तस्वीरें देखिए आप, अभी भी जो है आप देखेंगे कि साढ़े नौ बज चुका है, लेकिन उसके बाद नौ बजकर चालीस मिनट का वक्त हो चुका है, लेकिन आप देखें कि धूप है, उसके बावजूद यहाँ पर जो वोटर्स हैं वो पहुंचे हैं।
हम्म
ये बताता है कि अभी एक घंटे के अंदर और जो वोट परसेंटेज है उसकी तस्वीर नगीना सीट पर बदलेगी और धीरे धीरे जो है वोटर अपने घरों से बाहर निकलेंगे वोट डालने के लिए और वोट परसेंटेज में यहाँ पर इजाफा देखने को मिल सकता है।
बिल्कुल, और देखिए बुजुर्ग जो है वो भी वहां पर नजर आ रहे हैं। स्वाति, वोट डालते हुए देखिए उत्साह जो है वो लोगों में जाहिर है, नजर आ रहा है। लोगों से आप बातचीत भी करिएगा, वापस आएंगे आपके पास। और लियाकत हमारे सहयोगी जुड़े हुए हैं। लियाकत, देखिए सहारनपुर में एक दिलचस्प मुकाबला आपने देखा कि इमरान मसूद वहां पर नजर आ रहे हैं, इमरान मसूद का मुकाबला और साथ साथ जो BJP के कैंडिडेट हैं उनके बीच ये मुकाबला जो है वो काफी ज्यादा दिलचस्प है। लेकिन BSP ने जो एक प्रत्याशी मैदान में उतारा है, इसकी वजह से जो मुकाबला त्रिकोणीय नजर आ रहा है, क्या इफेक्ट इसका दिखाई दे रहा है जमीन पर और वोटर्स पर क्या प्रभाव इसका पड़ता हुआ नजर आ रहा है?
देखिए शांतनु, आपको मैं बताऊं, सहारनपुर में जिस दिन MAyawati की रैली हुई थी यानी चौदह अप्रैल में हुई थी, उस दिन तक तो त्रिकोणीय मुकाबला दिखाई दे रहा था, लेकिन जैसे ही MAyawati रैली में आई थी तो वहां दलित समाज के लोग भी कम दिखाई दिए थे और मुस्लिम समाज के जो लोग हैं वो ना के बराबर दिखाई दिए थे।
हम्म
जो यहाँ के बसपा प्रत्याशी हैं माजिद अली, जो उनके चहेते हैं, उनके अपने लोग हैं, वो ही वहां दिखाई दिए थे। कहें कि जो मुसलमान है बिल्कुल भी बसपा की तरफ नहीं चल रहा है, वो इमरान मसूद के पीछे चल रहा है। तो इसमें कड़ा मुकाबला अगर है तो भाजपा और इमरान मसूद का ही दिखाई दे रहा है। इसमें जो साफ साफ तस्वीरें दिखाई दे रही हैं कि जो इस बार सहारनपुर का मुसलमान है वो चुप भी है, बिल्कुल अपने बारे में बता नहीं रहा है, लेकिन साफ तौर से जो तस्वीर है वो दिखाई दे रही है कि भाजपा के जो राघव लखनपाल शर्मा और जो Congress प्रत्याशी इमरान मसूद है, इनके ही सामने मुकाबला, कड़ा मुकाबला है।
हम्म
हालांकि जो BJP है इस सीट को बड़ी ही चुनौतीपूर्ण तरीके से देख रही है। यहाँ देश के प्रधानमंत्री ने भी प्रचार किया है, जो रक्षा मंत्री है उन्होंने भी किया है, मुख्यमंत्री चार बार यहाँ प्रचार करने के लिए आए हैं।
हम्म
कहीं ना कहीं BJP के सामने कड़ी चुनौती तो है, लेकिन इस बात को देखा जाएगा चार तारीख में ही साफ हो पाएगा। आने वाली जो चार जून में रिजल्ट आएंगे तब साफ होगा कि ये सहारनपुर की जो सीट है किसके पाले में जाती है। हालांकि BSP इस चीज को बिल्कुल नहीं नकार रही है, वो उसी चीज को देखती है जिस तरीके से दो हज़ार उन्नीस में ये सीट BSP ने निकाली थी, लेकिन उस समय जो सपा और BSP का गठबंधन था, इस बार Congress और सपा का गठबंधन है।
हम्म
जो मुस्लिम समाज है यहाँ का वो बिल्कुल सोच चुका है, यहाँ का जो मुस्लिम है वो साफ तौर से कहता है कि BSP को वोट देना ऐसा हो गया जैसे BJP को सीधा हमने वोट दे दिया है। जी शांतनु।
बिल्कुल दिलचस्प ये कहा जाए कि एंगल जो है वो नजर आ रहा है। चलिए वापस आएंगे आपके पास। नरेंद्र प्रताप हमारे हमारे सहयोगी जुड़ गए हैं। नरेंद्र, MuzaffarNagar में देखिए वोटिंग की जो प्रक्रिया है, हमने देखा जो नौ बजे तक के आंकड़े सामने आ रहे हैं, इनको लेकर क्या कहा जा सकता है? उत्साह तो कहीं ना कहीं वोटर्स में नजर आ रहा है, इसके पीछे की क्या वजह है? क्या एग्रेशन है अब वोटर्स में दिखाई दे रहा है इन तमाम मुद्दों को लेकर, और जिस तरह की तस्वीरें लगातार सामने आ रही है, तो ओवरऑल जो नौ बजे तक के आंकड़े हैं उसको लेकर क्या विश्लेषण इस वक्त नजर आ रहा है?
देखिए, MuzaffarNagar की अगर बात करें तो यहाँ पर पिछले दो बार से BJP के सांसद डॉक्टर संजीव बालियान हैं, तीसरी बार फिर से उनको चुनावी मैदान में उतारा गया है। लेकिन यहाँ पर एक चीज बहुत दिलचस्प है कि जो मुकाबला है वो सीधे सीधे Samajwadi Party के प्रत्याशी हरेंद्र मलिक से है। उसकी वजह यह भी है कि हरेंद्र मलिक उसी कद काठी के, उसी कद, कद के नेता हैं जिस कद के नेता संजीव बालियान माने जाते हैं, और दोनों नेता जाट कम्युनिटी से आते हैं।
हम्म
तो ऐसे में एक तरफ संजीव बालियान और दूसरी तरफ हरेंद्र मलिक अपना अपना भाग्य आजमाने के लिए यहाँ चुनावी मैदान में उतरे हुए हैं।
हम्म
जहां तक उत्साह की बात करें, बारह दशमलव एक फीसदी जो वोट पड़ा है सुबह नौ बजे तक, उसकी वजह यह भी है कि यहाँ पर पिछले कई दिनों कई दिनों से, कई हफ्तों से लगातार जो वोटरों के बीच खींचातान चल रही थी, इसके अलावा जिस तरीके से यहाँ पर राजपूतों की पंचायत हुई है और
हम्म
ठीक है,
एक छोटा सा हमारे बारे में बता दीजिए।
आइए आइए
अरे भाई मैं प्रतिक्रिया तो फिर वहां नहीं दूंगा, ठीक है?
आप पहली प्रतिक्रिया दे दीजिए।
नहीं नहीं नहीं, वहीं चलेंगे, वहीं करेंगे। आइए, हाँ सर, यहीं सर, एक छोटी, चलो आइए आइए आइए
जिसको वहां करने वहां आइए वहीं आराम
चलिए नरेंद्र वापस आएंगे आपके पास, लेकिन ये अनिल बलूनी देखिए इस वक्त नजर आ रहे हैं आपको। आ, वोट करने के बाद की ये तस्वीरें जो है वो सामने आ रही हैं। अनिल बलूनी, इससे पहले हमने देखा मंदिर पहुंचे हुए थे आशीर्वाद लेने के लिए, और अब वोट करने के बाद की तस्वीरें हैं। आप अनिल बलूनी क्या कुछ कहते हैं वो देखना दिलचस्प होगा। जाहिर है अपनी अपनी जीत के दावे तमाम जो प्रत्याशी हैं वो निश्चित तौर पर करते हुए नजर आते हैं। इससे पहले उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी वोट देखिए उन्होंने किया था, और अब अनिल बलूनी यहाँ पर नजर आ रहे हैं। अनिल बलूनी की ये तस, तस्वीरें, और देखिए भारतीय जनता पार्टी ने इस बार उनको मौका दिया है और किस्मत आजमाने के लिए पहुंचे हुए हैं उत्तराखंड।
भैया एक साथ करेंगे सारे।
तो देखिए, प्रतिक्रिया उनके द्वारा नहीं दी गई है, लेकिन वोट डालने के बाद की जो तस्वीरें हैं वो वो सामने आ रही हैं और अनिल बलूनी जो है वो वहां पर नजर आ रहे थे। और चलिए, आप स्वाति हमारी सहयोगी हमारे साथ लगातार जुड़ी हुई हैं। स्वाति, देखिए नगीना में सबसे ज़्यादा बढ़ चढ़ कर वोटिंग जो है वो करते हुए नजर आ रहे हैं और आपने इसका कारण भी बताया है। और जैसे जैसे कहा जाए कि वक्त जो है वो आगे बढ़ेगा, ये जो वोटर्स हैं इनमें उत्साह और भी ज़्यादा देखने को मिलेगा। आ, लेकिन गर्मी देखिए बहुत ज़्यादा है और धूप भी जो है वो धीरे धीरे बढ़ती ही जाएगी, तो ऐसे में वोटर्स की संख्या कम भी हो सकती है। और दोपहर के बाद ये कहा जाए कि जो सेकेंड हाफ है दिन का, उसमें जो वोटर्स की संख्या है वो बढ़ती हुई दिखाई दे सकती है।
जी बिल्कुल, देखिए अभी चूंकि सुबह से वोटिंग प्रक्रिया शुरू हुई है तो ऐसे में बारह बजे तक कहा जा सकता है कि लोग बड़ी संख्या में पहुंचकर वोट डालेंगे, क्योंकि उसके बाद और भी ज्यादा तपिश जो है वो बढ़ जाएगी।
हम्म।
अगर हम अलग अलग विधानसभा की बात करते हैं जो नगीना में है शांतनु, तो बताते हैं आपको धामपुर में तेरह प्रतिशत से ज्यादा वोट।